हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the key of mathematics classes में। बच्चों, आज के इस वीडियो में बिहार बोर्ड के द्वारा जारी क्वेश्चन पेपर के ऑब्जेक्टिव पार्ट का सॉल्यूशन देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना देर किए। तो बच्चों, हम लोगों का पहला प्रश्न है, बच्चों हम लोगों का पहला प्रश्न है DC of x minus sine x. तो इसका डीसी बच्चों क्या हो जाएगा? तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका सही आंसर। इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो में क्या कहता है आपको, दो में तो क्वेश्चन नंबर बच्चों दो का सही आंसर हो जाएगा आपका बी। तो दो का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा आपका सही आंसर। उसके बाद क्वेश्चन थ्री देखते हैं। क्वेश्चन थ्री में कहता है two i cap plus three j cap cross three k cap. तो बच्चों इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा बी, इसका सही आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, क्वेश्चन अगला देखते हैं चार नंबर। तो चार नंबर क्वेश्चन में कहता है बच्चों कि three i cap minus five k cap plus four j cap vector का मैग्नीट्यूड आपको बताना है। क्या बताना है? मैग्नीट्यूड बताना है आपको। तो क्या हो जाएगा मैग्नीट्यूड इसका, चार नंबर का आंसर हो जाएगा आपका बी। चार नंबर का क्या हो जाएगा बच्चों, तो बी हो जाएगा। पाँच नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो पाँच नंबर का कहता है कि अवकल समीकरण, अवकल समीकरण, अवकल समीकरण two x d x plus three y square into d y equals to zero का हल है। तो यानी कि आपको the solution of the differential equation, यानी कि आपको इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन मांग रहा है। तो पाँच का हो जाएगा बच्चों क्या, तो पाँच का हो जाएगा आपका बी। तो पाँच का क्या हो जाएगा बच्चा, सॉरी पाँच का हो जाएगा आपका सी। ठीक है, पाँच का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा आपका। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं, छः में भी वही कह रहा है the solution of, the solution of, the solution of the differential equation e to the power x minus e to the power minus y into d y by d x equals to zero. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो है बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो है आपका आंसर हो जाएगा सी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या हो जाएगा बच्चों, सी हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का कहना है कि D C of, D C of forty nine into sine x by seven, D C of forty nine into sine x by seven. तो इसका बच्चों क्या हो जाएगा आपका, इसका हो जाएगा आपका सेवन का हो जाएगा सी। सेवन का क्या हो जाएगा बच्चों, सेवन का हो जाएगा आपका सी। सेवन का क्या हो जाएगा सी। तो सेवन का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ क्या है आपका। तो क्वेश्चन नंबर आठ का आता है कि आपको फाइंड करना है डीसी किसका, तो cos x plus sine two x का, cos x plus sine two x का, cos x plus sine two x का क्या हो जाएगा बच्चों, तो cos x plus sine two x, यानी क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर हो जाएगा तो बी हो जाएगा। आठ का क्या हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का देखते हैं, तो क्वेश्चन नंबर नाइन का हो जाएगा बच्चों बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस। तो क्वेश्चन नंबर दस में क्या कहता है आपको, तो क्वेश्चन नंबर दस में कहता है तो क्वेश्चन नंबर दस में आपको कहता है कि सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव बताना है किसका, e to the power two x का। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही ऑप्शन हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा बच्चों, सही ऑप्शन हो जाएगा सी। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का क्या हो जाएगा, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का कहता है आपको डीसी बताना है three sine square x plus three cos square x का। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर बारह का देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर बारह का देख लेते हैं थोड़ा सा हम लोग। क्वेश्चन नंबर बारह का देख लेते हैं। बारह में कहता है आपको डीसी बताना है three cos x into sec x का। तो देख सकते हैं cos x into sec x one होता है तो बचेगा थ्री, थ्री कॉन्स्टेंट है तो उसका डीसी जीरो हो जाएगा, यानी बारह का हो जाएगा आपका डी। तो बारह का क्या हो जाएगा बच्चों, डी। ठीक है, तो तेरह देखते हैं क्या कहता है। तेरह नंबर में, तेरह में कहता है कि four into four, four into cos x by four का डीसी बताना है, four into cos x by four का डीसी बताना है। तो तेरह का ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी। तेरह का क्या हो जाएगा बच्चों, तो डी हो जाएगा। चौदह नंबर देखते हैं। चौदह नंबर में आपको बोल रहा है बच्चों क्या, चौदह में बोल रहा है कि डीसी बताना है लॉग ऑफ फाइव एक्स का, जहाँ बेस ई है यानी नेचुरल लॉग है, तो आपको इसका डीसी बताना है। तो चौदह नंबर का हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर। चौदह का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में देखिए, पंद्रह में आपको log of three x square जहाँ बेस ई है का डीसी बताना है, यानी कि log of three x square का डीसी बताना है। तो पंद्रह का हो जाएगा बच्चों आपका सही आंसर डी। ठीक है, सोलह नंबर देखते हैं। तो सोलह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपको, तो सोलह नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है कि आपको डीसी बताना है किसका, तो one by five into tan five x का। ठीक है, तो one by five into tan five x का। तो सोलह नंबर का आंसर हो जाएगा बच्चों सी। सोलह का क्या हो जाएगा आपको, सी हो जाएगा। ठीक है, सत्रह का क्या हो जाएगा बच्चों, तो सत्रह में कह रहा है आपको कि if x equals to a cos theta y equals to b sine theta then find d y by d x, यानी एक्स ए कॉस थीटा है वाई बी साइन थीटा है तो d y by d x क्या होगा। तो सत्रह का आपका आंसर हो जाएगा डी। तो सत्रह का ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, डी हो जाएगा। ठीक है, अठारह देखते हैं हम लोग, अठारह देखते हैं। तो अठारह में कहता है कि integration of cos square theta into sec square theta, तो आप देख सकते हैं cos square theta into sec square theta one हो जाएगा। तो वन का जो इंटीग्रेशन हो जाएगा थीटा के रिस्पेक्ट में थीटा प्लस के, यानी कि अठारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका। तो उन्नीस देखते हैं हम लोग, उन्नीस देखते हैं जल्दी से हम लोग। तो उन्नीस का बोल रहा है आपको, उन्नीस का बोल रहा है कि <clears throat> integration of sine cube theta plus sine theta into cos square theta into d theta, यानी कि थीटा के रिस्पेक्ट में आपको इस फंक्शन का क्या करना है, तो आपको इंटीग्रेशन बताना है। देख सकते हैं साइन थीटा यदि कॉमन लेते हैं तो ब्रैकेट में बचेगा sine square theta plus cos square theta, जिसके लिए वन हो जाएगा। तो साइन थीटा का इंटीग्रेशन हो जाएगा माइनस कॉस थीटा प्लस के, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं जल्दी से। क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर हो जाएगा आपका ए, है ना। नीचे का डीसी ऊपर में पुरा देंगे तो नीचे वाला पुट हो जाएगा, तो लॉग में आंसर आ जाएगा, यानी कि बीस का हो जाएगा ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम लोग इक्कीस देखते हैं। इक्कीस हो जाएगा आपका, इक्कीस हो जाएगा क्या, तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी सही। तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका बच्चों, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस में कहता है कि थ्री आई कोई वेक्टर है उसका मैग्नीट्यूड बताना है, तो हो जाएगा आपका बाईस का डी हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग बढ़ते हैं तेईस नंबर की ओर। तो तेईस नंबर क्वेश्चन में क्या कहता है बच्चों, तो आपको इंटीग्रेशन बताना है किसका, three into integration of sec two x into tan two x d x. तो तेईस का हो जाएगा बच्चों ए, तेईस का हो जाएगा आपका ए। चलिए चौबीस में जल्दी से चलते, चौबीस का हो जाएगा बच्चों सी। तो आप लोग मैच कराते हैं, चलिए बहुत ही ईजी सब क्वेश्चन है। चलिए पच्चीस नंबर देखते हैं। तो पच्चीस नंबर हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। पच्चीस नंबर में क्या कहता है, तो पच्चीस में कहता है आपका, तो पच्चीस में डी सी बताना है आपको cos x into cosec square x minus cos x into cot square x. देखिए कॉस एक्स यदि आप कॉमन लेते हैं तो बचेगा आपको cosec square x minus cot square x, जिसके लिए वन होता है तो बच जाएगा वहाँ पे कॉस एक्स। तो कॉस एक्स का डी सी हो जाएगा माइनस साइन एक्स, यानी कि पच्चीस का हो जाएगा आपको बी। छब्बीस का देख सकते हैं, छब्बीस का साइन साइन इनवर्स एक्स का डी सी हो जाएगा one by root under one minus x square, और जब one by one one by root under one minus x square में घटेगा सेम चीज़ तो रिजल्ट हो जाएगा आपका जीरो। चलिए तो सत्ताईस नंबर देखते हैं हम लोग। सत्ताईस नंबर में देख सकते हैं क्या हो जाएगा, तो सत्ताईस में हो जाएगा आपका, सत्ताईस में integration of e to the power x into tan x plus sec square x. तो इसका फॉर्म होता है कि टेन एक्स देखिए फंक्शन है और सेक स्क्वायर एक्स उसका डी सी है, इसलिए इसका रिजल्ट हो जाएगा e to the power x into tan x. देखिए कहाँ पे, तो सत्ताईस का हो गया आपका कितना सी, सत्ताईस का हो गया आपका सी, ठीक है। अट्ठाईस का देख सकते हैं तो सेम चीज़ है, लॉग एक्स का one by x D C होता है, इसलिए e to the power x into log x plus k हो जाएगा, अट्ठाईस का हो जाएगा आपका बी, ठीक है। उनतीस देखते हैं क्या है आपका, उनतीस में कहता है, उनतीस में कहता है आपको कि integration of e to the power x into cos square x minus sine two x d x. तो इसका क्या हो जाएगा बच्चों, उनतीस का हो जाएगा आपका बी, तो उनतीस का हो जाएगा आपका बी, ठीक है, उनतीस का हो जाएगा बी। तीस नंबर देखते हैं हम लोग, तीस नंबर देखते हैं तो तीस में कहता है कि integration of e to the power x into tan inverse x plus one by one plus x square into d x, यानी कि देख सकते हैं टेन इनवर्स एक्स का बाजू में क्या है, डी सी है, इसलिए इसका हो जाएगा e to the power x into tan inverse x. तो आप देख सकते हैं तीस का कितना हो जाएगा बच्चों, ए हो जाएगा, तीस का हो जाएगा ए। इकतीस नंबर का देख सकते हैं, तो इकतीस नंबर का जो है थोड़ा सा कैलकुलेशन करना होगा, एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब बाय थ्री में जो है upper limit minus lower limit बैठाइए, तो इसका सोल्यूशन हो जाएगा इकतीस नंबर का सी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हम करके रखे हुए हैं तो इसलिए फटाफट आप लोगों को बता रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखते हैं हम लोग, बत्तीस देखते हैं थोड़ा सा हम लोग, बत्तीस देखते हैं तो बत्तीस में देखिए क्या है आपका sine x to the power fifteen, ये आपका ओड फंक्शन का कंडीशन, इसलिए आंसर हो जाएगा इसका ए, ठीक है। तैंतीस नंबर में भी ओड फंक्शन, इसलिए आंसर हो जाएगा ए। चलिए चौंतीस नंबर थोड़ा सा देखते हैं हम लोग, चौंतीस नंबर में हो जाएगा आपका, चौंतीस नंबर में हो जाएगा आपका, चौंतीस का आंसर हो जाएगा बी, चौंतीस का आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। पैंतीस नंबर की ओर प्रस्थान करते हैं अब हम लोग। पैंतीस नंबर में फंक्शन दिया आपको, फंक्शन दिया आपको लॉग ऑफ टेन एक्स और लिमिट दिया जीरो से पाई बाई टू, ठीक है। तो एक्स के रिस्पेक्ट में आपको डिफिनिट वैल्यू देना है इसका, तो क्या हो जाएगा इसका बच्चों, तो पैंतीस का आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, यानी कि जीरो हो जाएगा आंसर। ठीक है, चलिए छत्तीस की ओर देखते हैं हम लोग। तो छत्तीस का आंसर हो जाएगा बच्चों कितना, तो छत्तीस का हो जाएगा आपका, छत्तीस का हो जाएगा डी यानी पाई बटे बारह। सैंतीस का हो जाएगा बच्चों आपका आंसर सी यानी पाई बटे चौबीस। चलिए अड़तीस की ओर हम लोग बढ़ते हैं आगे। अड़तीस नंबर में क्या हो जाएगा बच्चों, तो अड़तीस नंबर में हो जाएगा आपको कहता है कि जीरो टू वन है और फंक्शन है, यानी कि आपको इंटीग्रेशन करना है फंक्शन का tan inverse two x minus one बटे one plus x minus x square, जहाँ लिमिट है जीरो से वन। ठीक है, तो इसका वैल्यू हो जाएगा अड़तीस नंबर का बी, अड़तीस का क्या हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा। चलिए उनचालीस नंबर का देख लेते हैं, उनचालीस का हो जाएगा आपका सी। ठीक है, चालीस नंबर देखते हैं अब, तो चालीस नंबर हो जाएगा बच्चों क्या, तो चालीस का आंसर हो जाएगा आपका, चालीस का हो जाएगा आपका सी, चालीस का क्या हो जाएगा बच्चों, सी हो जाएगा आंसर। इकतालीस का क्या हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा, इकतालीस का बी। ठीक है, बयालीस देखते हैं क्या हो जाएगा, तो बयालीस में हो जाएगा आपका, बयालीस में हो जाएगा आपका, बयालीस में देख सकते हैं बी में जो ऑप्शन है उसी का इंटीग्रल वैल्यू आपको दिया गया है, इसलिए बयालीस का हो जाएगा बी, बयालीस का हो जाएगा बी, तैंतालीस का हो जाएगा आपका बी, तैंतालीस का भी बी हो जाएगा, तैंतालीस का भी क्या हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा। ठीक है, अब चौवालीस में चलते हैं, तो चौवालीस का हम लोगों के पास क्या है ऑप्शन देखते हैं जरा। चौवालीस का है आपको फंक्शन दिया है tan x to the power, tan x to the power twenty three into sec x to the power ten है, ये भी आपका ओड फंक्शन हो जाएगा, तो इसलिए चौवालीस का आंसर हो जाएगा ए, दैट इज जीरो. पैंतालीस देखते हैं क्या हो जाएगा पैंतालीस में, तो पैंतालीस में हो जाएगा आपको, पैंतालीस में हो जाएगा, कहता है कि the solution of the differential equation three x square into d x minus cos y into d y equals to zero. तो सोल्यूशन क्या हो जाएगा पैंतालीस नंबर का, तो पैंतालीस का हो जाएगा बच्चों बी, पैंतालीस का क्या हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा। चलिए छियालीस की ओर हम लोग चलते हैं। छियालीस नंबर में क्या हो जाएगा, छियालीस में हो जाएगा the integrating factor of the differential equation, integrating factor बताना है, तो छियालीस नंबर का इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा डी। ठीक है, छियालीस का क्या हो जाएगा डी। चलिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन में चलते हैं, तो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बच्चों क्या, तो सैंतालीस का हो जाएगा सी, सैंतालीस का क्या हो जाएगा सी। चलिए अड़तालीस में चलते हैं अब हम लोग, तो अड़तालीस का हो जाएगा बच्चों क्या, तो अड़तालीस का हो जाएगा आपको डी, तो अड़तालीस का क्या हो जाएगा डी। यहाँ पे गुना संभव नहीं होगा क्योंकि आप देख सकते हैं पहला मैट्रिक्स में दो, अ, दो कॉलम है, दूसरा में जो है एक के जो है रो है, इसलिए गुना नहीं होगा। चलिए उनचास नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो उनचास नंबर क्वेश्चन में कहता है कि आपको एक मैट्रिक्स दिया है वन बाय टू ऑर्डर का और दूसरा मैट्रिक्स है टू बाय वन ऑर्डर का, तो गुना करने पर आपको वन बाय वन ऑर्डर का मिलेगा, यानी डी हो जाएगा इसका सही आंसर। पचास का आंसर हो जाएगा ए, पचास का हो जाएगा ए। इक्यावन का देखते हैं क्या है बच्चों क्वेश्चन, तो इक्यावन का हो जाएगा आपका, तो इक्यावन का हो जाएगा आपका डी, तो इक्यावन का हो गया आपको डी। चलिए बावन की ओर चलते हैं, तो बावन की ओर चलते हैं, तो बावन में हो जाएगा आपका, आपको दिया the adjoint matrix of the matrix, यानी कोई मैट्रिक्स गिवन है जिसका element seven six five four है, उसका आपको एडजॉइंट एडज्वाइंट बताने के लिए कहता है, तो एडज्वाइंट इसका हो जाएगा यानी बावन का आंसर हो जाएगा सी, बावन का क्या हो जाएगा बच्चों, सी हो जाएगा, ठीक है। तिरपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तिरपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, तिरपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो तिरपन नंबर का क्वेश्चन कहता है कि आपको एक डिटर्मिनेंट दिया, उसका वैल्यू फाइंड करना है, तो उसका वैल्यू हम लोग हम निकाल करके रखे हैं। तो तिरपन नंबर का वैल्यू हो जाएगा डी, यानी कि जीरो। देखिए ऑब्जेक्टिव में यदि डिटर्मिनेंट दे तो ज़्यादातर उसका चांस रहेगा जीरो आंसर होने का। चलिए चौवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो चौवन नंबर का कहता है कि भाई एक मैट्रिक्स दिया, उसका इनवर्स मैट्रिक्स, तो एक आप देख सकते हैं वन जीरो जीरो वन ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, तो आइडेंटिटी का इनवर्स भी आइडेंटिटी होता है, यानी चौवन का हो जाएगा डी, ठीक है। पचपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पचपन नंबर क्वेश्चन में कहता है, देखिए पचपन नंबर क्वेश्चन में कहता है आपको कि the number of all one one functions from set A, तो ए में देखिए चार एलिमेंट है, इसलिए चार का फैक्टोरियल ले लेंगे तो हो जाएगा चौबीस, ठीक है। छप्पन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो छप्पन नंबर क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, छप्पन नंबर में कहता है कि the direction ratio of the normal to the plane three x minus five y minus seven z equals to six. आपको कोई प्लेन दिया गया है, उसका कहता है डायरेक्शन रेशियो मतलब उस प्लेन पर खींचे गए नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो क्या हो जाएगा, three minus five minus seven, यानी कि छप्पन का ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपको डी। तो डी में देखिए three minus five minus seven है। चलिए संतावन नंबर में चलते हैं। तो संतावन नंबर का क्या हो जाएगा बच्चों, तो संतावन का हो जाएगा आपका, संतावन का हो जाएगा आपका बी हो जाएगा। संतावन का क्या हो जाएगा बच्चों, बी। तो सबके नीचे में वन वन है, तो इसलिए उसका इस लाइन का डायरेक्शन को डायरेक्शन रेशियो हो जाएगा वन वन वन, ठीक है। अंठावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो अंठावन नंबर का बच्चों आंसर हो जाएगा आपका, अंठावन का हो जाएगा आपको सी, अंठावन का हो जाएगा सी, दो आंसर आ जाएगा। उसके बाद उनसठ का हो जाएगा, उनसठ का हो जाएगा ए, उनसठ का हो जाएगा ए। तो उनसठ में क्या कहता है आपको कि सरल रेखा दिया गया, यानी कि उसका जो है एक स्ट्रेट लाइन दिया गया, स्ट्रेट लाइन का आपको जब कोई एक पॉइंट से पास करता है तो उसका कार्टेशियन इक्वेशन दिया गया है, तो कहता है कि किस बिंदु से गुजरती है, तो हो जाएगा थ्री फोर फाइव, है ना, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। चलिए साठ का क्वेश्चन नंबर साठ देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर साठ में आपको कहता है यदि दो समांतर रेखाओं के द्विक अनुपात कितना है चालीस नौ आठ तथा एक सौ बीस सत्ताईस एक्स है, तो एक्स का मान बताइए। तो यहाँ पे क्या करना है कि द्वि यदि रेखा आपका क्या होता है समांतर होता है अर्थात पैरेलल होता है, तो वैसी स्थिति में दोनों रेखा का डायरेक्शन रेशियो का अनुपात सेम होता है। जब आप उसका रेशियो निकालिएगा यानी, यानी कि उसको लीजिएगा नौ बटे सत्ताईस बराबर आठ बटे एक्स, तो आपको यहाँ से एक्स का वैल्यू मिल जाएगा साठ नंबर में चौबीस, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। इकसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इकसठ नंबर क्वेश्चन का जो है इंग्लिश वाला पार्ट देखिए, हिंदी वाला में जल्दी क्लियर नहीं होता है तो इकसठ वाला देखते हैं। तो इकसठ वाला में कहता है if f such that A to B and g such that B to C are one one onto then gof such that A to C is. तो भाई तो गॉफ जो है यानी कंपोजिट फंक्शन जो होगा वो ए से सी में वो भी क्या होगा वन वन ऑन टू होगा, यानी इकसठ का हो जाएगा, इकसठ का हो जाएगा ए, ठीक है। बासठ का, बासठ का क्या हो जाएगा बच्चों, तो बासठ का हो जाएगा सी। सिंपल से आपको क्रॉस प्रोडक्ट करना है डिटर्मिनेंट मेथड से, तो आपको वैल्यू आएगा बासठ का सी। चलिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन की ओर, तिरसठ नंबर क्वेश्चन की ओर। तो तिरसठ नंबर क्वेश्चन में क्या कहता है आपको, तो तिरसठ नंबर क्वेश्चन में कहता है कि आपको यदि एस क्या है, कोई सेट है जिसका एलिमेंट वन टू थ्री है और एफ, एफ एक फंक्शन है एस से एस में, यानी कि एस से एस में एक फंक्शन डिफाइन है जो कि किस रूप में one one two two three three. तो आपको जो बताना है एफ कैसा फंक्शन है, तो एफ कैसा फंक्शन हो जाएगा, यानी तिरसठ नंबर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। चलिए चौंसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौंसठ नंबर क्वेश्चन, तो चौंसठ नंबर क्वेश्चन में कहता है, चौंसठ नंबर क्वेश्चन में कहता है कि if x capital X equals to set of A B C then the number of all one one function from X to X is. तो एक्स में आपको तीन एलिमेंट दिया गया है, तो कहता है कि एक्स से एक्स में सभी वन वन फंक्शन की संख्या बताइए क्या हो जाएगा। तो चौंसठ नंबर का बच्चों हो जाएगा जो है यहाँ पे <clears throat> तीन एलिमेंट है, है ना, तो तीन एलिमेंट है तो आपको जो है क्या करना है, तीन एलिमेंट है तो तीन का फैक्टोरियल ले लेना है। तो तीन का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा, सी। तो तीन का फैक्टोरियल हो जाएगा आपको सी, तो हो जाएगा आपका तीन का फैक्टोरियल तीन गुना दो गुना एक, तीन दूनी छः, तो चौंसठ का हो जाएगा सी, चौंसठ का हो जाएगा सी, ठीक है, चौंसठ का हो जाएगा सी। अच्छा पैंसठ का क्या हो जाएगा, तो पैंसठ का हो जाएगा आपका सी, पैंसठ का हो जाएगा क्या आपका सी, ठीक है। चलिए छियासठ नंबर देखते हैं। छियासठ में आपको डॉट प्रोडक्ट कर देना है, सीधा सीधा गुना कर देना है। तो सीधा सीधा गुना करेंगे तो क्या मिलेगा हम लोगों को, सीधा सीधा गुना करेंगे तो हम लोगों को छियासठ का जो है सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि नाइन मिलेगा, ठीक है। सड़सठ नंबर देखते हैं, सड़सठ नंबर देखते हैं तो सड़सठ का बच्चों हो जाएगा ऑप्शन, सड़सठ का हो जाएगा आपको बच्चों बी, सड़सठ का क्या हो जाएगा आपको आंसर बी, ठीक है। अड़सठ देखते हैं, तो अड़सठ जो है, अड़सठ वाला क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है, इसलिए हम लोग उनहत्तर नंबर का देखते हैं, ठीक है। उनहत्तर नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं, उनहत्तर नंबर का। तो देख सकते हैं यहाँ पे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का सवाल है। पी एक्स वाला जितना पार्ट है सबको जोड़ करके वन कीजिए, वहाँ से के का वैल्यू मिलेगा जीरो पॉइंट वन फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सत्तर नंबर या सेवेंटी नंबर का हो जाएगा आपका। तो कौन सा एक्स का संभावित मान नहीं होगा, यानी डी नहीं होगा, क्या नहीं होगा, डी नहीं होगा, क्या नहीं होगा, डी नहीं होगा, यानी कि सत्तर का हो जाएगा डी ऑप्शन आपका सही आंसर, ठीक है। इकहत्तर नंबर देखते हैं, इकहत्तर नंबर में कहता है आपको, इकहत्तर में कहता है the probability of getting exactly ten heads in the toss of a fair coin ten times, यानी एक सिक्के को यदि दस बार उछालने पर ठीक दस चीज यानी हेड आने की प्रायिकता क्या होगा, तो आपका हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। इकहत्तर का क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, ठीक है, इकहत्तर का ए हो जाएगा। बहत्तर नंबर देखते हैं हम लोग, बहत्तर नंबर देखते हैं तो बहत्तर का क्या हो जाएगा बच्चों, तो बहत्तर का हो जाएगा सी, तो बहत्तर का हो जाएगा सी, ठीक है। तिहत्तर नंबर देखते हैं, प्रोबेबिलिटी का सवाल है, इजी होता है इस टाइप का सवाल।
चलिए तो तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन कहता है यदि यानी if probability of A union B equals to seven upon thirty first thirty one, probability of A intersection B equals to twenty four upon thirty one and probability of A equals to twelve upon thirty one, then find probability of B या probability of B equals to what. तो क्या होगा, तो तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन हो जाए, तिहत्तर नंबर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए चौहत्तर नंबर हम लोग देखते हैं थोड़ा सा क्या कहता है चौहत्तर नंबर में। तो चौहत्तर नंबर में आपको दिया है कि यदि ए इंटरसेक्शन बी का प्रोबेबिलिटी चार बट्टे तेरह है और बी का प्रोबेबिलिटी नौ बट्टे तेरह है, आपको बताना ए अपॉन बी का प्रोबेबिलिटी। ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का सवाल है, इसलिए इसको जो है हम लोग फॉर्मूला पर बैठा करके डायरेक्ट बनाए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा चौहत्तर का हो जाएगा आपका बी, यानी चार बट्टे नौ हो जाएगा। चौहत्तर का कितना हो जाएगा बच्चों, बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो पचहत्तर नंबर का क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। कहता है कि for two independent events E and F when P F not equal to zero then find then probability of E upon F क्या हो जाएगा, यानी कि ई और एफ यदि इंडिपेंडेंट इवेंट है तो probability of E upon F क्या हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है पचहत्तर नंबर का आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, यानी पी ई हो जाएगा, ठीक है। अच्छा तो छिहत्तर में कहता है ई और एफ यदि इंडिपेंडेंट इवेंट है तो probability of E intersection F क्या हो जाएगा, तो दोनों का इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी के प्रोडक्ट के बराबर हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा इसका बी हो जाएगा, छिहत्तर का हो जाएगा बी, ठीक है। सतहत्तर नंबर का थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग। सतहत्तर में आपको वहाँ गुना का मतलब एक्स दे दिया, कैपिटल एक्स वहाँ पे क्रॉस होगा, ठीक है, आप लोग सही कर लीजिएगा, क्रॉस होगा, है ना। सतहत्तर का क्या होगा, क्रॉस होगा वहाँ बीच में, तो पहले हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे, उसके बाद उसका मैग्नीट्यूड, तो इसका आंसर हो जाएगा सेवेंटी सेवन का हो जाएगा ए, यानी कि रूट अंडर फोर्टी टू हो जाएगा। सेवेंटी एट का हो जाएगा बच्चों आपका, तो म्यूचुअली परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर का कंडीशन है सेवेंटी एट में, इसलिए आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा साइक्लिक ऑर्डर उसका I J cap, I cap J cap और के कैप का मिला करके, तो इसका वैल्यू आ जाएगा सेवेंटी एट का आपको सी आ जाएगा, सेवेंटी एट का आ जाएगा आंसर सी। चलिए सेवेंटी नाइन देखते हैं। तो सेवेंटी नाइन में बच्चों क्या कहता है कि if x into I cap plus J cap plus K cap be the unit vector then the value of x is. तो आपको कहता है कि यदि कोई ये जो दिया गया वेक्टर है यूनिट वेक्टर है तो एक्स का मान क्या होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा B plus minus one by root three, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है अस्सी नंबर में कि यदि if A and vector A and vector B are parallel then, then देखिए कहता है कि यदि ए और बी पैरेलल हो तब ये चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन हो जाएगा बच्चों कौन सा, तो सी हो जाएगा आपका सही आंसर। यदि ए और बी दो पैरेलल वेक्टर होता है तो दोनों का क्रॉस जीरो वेक्टर होता है, ठीक है। चलिए अस्सी नंबर क्वेश्चन इक्यासी देखते हैं हम लोग, अस्सी हो गया। इक्यासी में कहता है कि which of the following are non negative constant, तो नॉन नेगेटिव कांस्टेंट होता है आपको x is greater equal zero, y is greater equal zero, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी इक्यासी का आंसर हो जाएगा ए। चलिए बिरासी नंबर का देखते हैं। बिरासी में कहता है आपको which of the Which of the following is an objective function. तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन कौन सा होता है, जेड वाला। तो जेड वाला को हम लोग क्या कहेंगे, ऑब्जेक्टिव फंक्शन। तो बेरासी नंबर का आंसर हो गया ए, ठीक है। तिरासी नंबर का देखते हैं, एक छोटा सा टू बाय टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट है, उसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए, तिरछा तिरछी एलिमेंट को गुना कीजिए, देखिए क्या आता है। तो 83 का आंसर हो जाएगा आपका डी यानी कि 4, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 84 देखिए, तो 84 में क्या कहता है, 84 में कहता है आपको, 84 में कहता है the maximum value of z equals to five x plus seven y subject to the constraint. आपको कॉन्स्ट्रेंट दिया है और, और ऑब्जेक्टिव फंक्शन दिया है फाइव एक्स प्लस सेवन, तो कहता है मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, तो मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगा 84 का बी यानी कि 28, और 85 का हो जाएगा, इसमें भी बोला है मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, तो 85 का हो जाएगा ए यानी कि 8 हो जाएगा, ठीक है। छियासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। छियासी में आपको क्या कहता है द मिनिमम वैल्यू, तो इसमें आपको मिनिमम वैल्यू बोला है क्या होगा, तो मिनिमम वैल्यू क्या हो जाएगा, इसका ऑब्जेक्टिव फंक्शन दिया है five x plus seven y का, ठीक है, और constant two x plus three y less equal six है, और एक्स वाई इज लेस और लेस ग्रेटर जीरो है। तो आपको मिनिमम वैल्यू इसमें बताने के लिए कहा है, तो बच्चों छियासी का आंसर हो जाएगा मिनिमम वैल्यू आपका ए यानी कि चौदह हो जाएगा मिनिमम वैल्यू। छियासी का क्या हो जाएगा ए यानी कि चौदह हो जाएगा इसका आंसर। चलिए सतासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। सतासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तो सतासी नंबर में कहता है कि आपको मिनिमम वैल्यू बताना, ऑब्जेक्टिव फंक्शन जो है four x minus five y का और नीचे में उसका क्या कॉन्स्टेंस दिया गया है, तो सतासी का आंसर हो जाएगा बच्चों बी माइनस थर्टी, ठीक है। अठासी नंबर क्वेश्चन देखिए, तो अठासी में कहता है आपको मिनिमम वैल्यू बताना है, कॉन्स्टेंस दिया गया है, तो अठासी का जो मिनिमम वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी यानी कि minus eighty eight, minus eighty eight हो जाएगा, माइनस एटी एट हो जाएगा, माइनस एटी एट हो जाएगा, ठीक है, यानी कि आपको अठासी का आंसर भी माइनस अठासी होगा। चलिए बहुत बढ़िया बात है। अब मूल बिंदु 89 नंबर का क्वेश्चन में आपको क्या कहता है, 89 नंबर का क्वेश्चन में कहता है the distance, the distance of a point two four six from origin, मूल बिंदु से दूरी बोल रहा है 89 नंबर में, तो इसका दूरी हो जाएगा टू रूट फोर्टीन यानी छप्पन होगा इसका रूट अंडर छप्पन। चलिए नब्बे नंबर क्वेश्चन देखते हैं। नब्बे नंबर क्वेश्चन में आपको कहता है कि दो समतल है, कहता है दो समतल के बीच की दूरी, तो ध्यान देंगे ये दोनों समतल पैरेलल होगा एक दूसरे का, इसलिए इसका फॉर्मूला होता है modulus of mod of D two minus D one बटे रूट अंडर ए वन का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर प्लस सी वन का स्क्वायर। उस पर बैठ, पर बैठाएंगे तो हम लोगों को वैल्यू मिलेगा नब्बे नंबर का डी यानी कि two upon root under twenty nine. चलिए इक्यानवे नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। इक्यानवे नंबर, अब आ गया आई टी एफ का सवाल, किसका सवाल आ गया आई टी एफ का। तो sine inverse one by root two का प्रिंसिपल वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, तो पाई बाय फोर हो जाएगा। अच्छा नाइन्टी टू का क्या हो जाएगा, नाइन्टी टू का हो जाएगा, नाइन्टी टू का हो जाएगा बी, नाइन्टी टू का हो जाएगा बी यानी टू पाई बाय थ्री हो जाएगा, ठीक है। नाइन्टी थ्री का देखते हैं हम लोग, नाइन्टी थ्री का, नाइन्टी थ्री का कहता है नाइन्टी थ्री का कहता है कि एक्स बिलोंग्स टू आर, यानी एक्स यदि कोई रियल नंबर है तो कॉट इनवर्स माइनस एक्स किसके इक्वल होगा, तो आपको हो जाएगा ये equal pi minus cot inverse x का, यानी बी का, ठीक है, यानी तिरानवे नंबर का हो गया बी ऑप्शन। चलिए चौरानवे नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो चौरानवे में आपको एक डिटर्मिनेंट दिया गया, कहता है उसका वैल्यू क्या होगा, तो चौरानवे का आंसर हो जाएगा ए। तो हम ज़्यादातर बोले हैं कि थ्री बाय थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट यदि रहेगा तो उसका मैक्सिमम केस में आंसर जीरो होता है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव है तो क्वेश्चन भी तो ऑब्जेक्टिव जैसा देगा ना। चलिए पंचानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो पंचानवे में कहता है कि यदि एक्स का वैल्यू जो एब्सोल्यूट वैल्यू वन से छोटा या उसके बराबर हो तो साइन इनवर्स टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका टू टेन इनवर्स एक्स का। ये फॉर्मूला हो जाता है direct two tan inverse x का तीन फॉर्मूला होता है, उसमें से एक ये है। चलिए छियानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। छियानवे नंबर क्वेश्चन में कहता है दो प्लेन है आपको, तो दो प्लेन के बीच का एंगल बताना है, कैसा एंगल, तो आपको ठीक है, तो एंगल ही बोला है सिर्फ, तो एंगल बताना है। तो क्या हो जाएगा छियानवे नंबर का, छियानवे नंबर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि दोनों परपेंडिकुलर है प्लेन, दोनों प्लेन क्या है परपेंडिकुलर है, पाई बाय टू हो जाएगा आंसर, ठीक है। नाइन्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। तो नाइन्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन में कहता है, नाइन्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन कहता है यदि एक्स और वाई का गुणनफल एक से बड़ा हो और नॉन नेगेटिव हो तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, tan inverse x plus tan inverse y का वैल्यू क्या होगा, तो हो जाएगा आपका option number B, pi plus tan inverse x plus y बटे one minus x into y हो जाएगा। कब, जब एक्स और वाई का गुणनफल एक से बड़ा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अंठानवे नंबर। तो अंठानवे नंबर हम लोग क्या है, कहता है कि आपको the acute angle between the two lines whose direction ratios are one one two and root three minus one minus root three minus one four is. तो दो आपको यहाँ पे जो है दो रेखा दिया गया जिनका कि डायरेक्शन रेशियो दिया है, कहता है दोनों के बीच का एंगल क्या होगा। तो यहाँ पे जो है दोनों के बीच का एंगल 98 नंबर में हो जाएगा पाई बाय थ्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा बच्चों, तो पाई बाय थ्री हो जाएगा, ठीक है, तो पाई बाय थ्री हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं 99 नंबर का देखते हैं। 99 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, 99 नंबर का देखते हैं क्वेश्चन में। हाँ, तो कहता है 99 नंबर का क्वेश्चन में कि the equation of a line passing through through two points three five seven and two four nine. तो इसका बच्चों आंसर हो जाएगा 99 नंबर का बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका, B number, x minus two upon one equals to y minus four upon one, z minus nine upon minus two. चलिए हंड्रेड नंबर का देखते हैं हम लोग क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बच्चों। तो हंड्रेड का हो जाएगा, जब आप थर्ड रो को फर्स्ट रो में ऐड कर दीजिएगा तो फर्स्ट रो और सेकेंड रो एक जैसा हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा जीरो, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो जल्दी जल्दी में, अ, जो है हम लोग हंड्रेड ऑब्जेक्टिव का सॉल्यूशन किए हैं। हो सकता है बाय मिस्टेक कहीं एक आध इधर उधर हो जाए, लेकिन उम्मीद करते हैं टोटल का टोटल आप लोगों को क्लैरिटी मिल गई होगी। तो मिलते हैं इसी तरह का आगे वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।